अगर आप किसी के साथ सिर्फ पैसे या क्रीड के लिए है तो इसका अंसहीं नहीं हो सकता इसी कंसेप के साथ आज के हमारी मुवी कैनियन यह होलिवड के एक ठिलर मुवी आती है स्टार्ट करने से वहले में आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजएगा अब बिना किसी दिरीगे इस्पनेशन स्टार्ट करते हैं मुवी के स्टार्टिंग में हम हमारी चार में कैरेक्टर को देखते हैं यह मुवी हमारी हॉलिवड में सेट हुई है हमारा में कैरेक्टर जिसका नाम में क्रिश्चन यह मुवी का प्रोडूसर होता है उसके गर्ल्फरेंड हमारी और एक में कैरेक्टर है उसका नाम में टैरा आज क्रिशन अपनी असिस्टन जीना उसके बॉइफ्रेंड रायन के साथ डिनर कर रहा था एक्चुली क्रिशन की मुवी में रायन एज लीड हिरो काम कर रहा है यह सब जीना के रिकमेंडेशन से हुआ था यह आपर इनकी बात्ची चल रही थी जिसमें क्रिशन कहता है जीना और रायन तुम दोनों की जोड़ी बहुत ही अच्छी लगती है रायन भी क्रिशन और टैरा को कॉंप्लिमेंट करता है इसे explain करते हैं क्रिशन ने कहा कि हम दोनों एक दुसरी के साथ तो है पर फिर भी हम किसी और के साथ इंटिमेट हो सकते है पसिव एक दुसरी के साथ होना होता है इसका मतलब है टैरा और क्रिशन यह दोनों डेटिंग एप यूज़ करते हैं घर पर लड़के लड़कों को बुलाते हैं और उनके साथ इंटिमेट होते हैं पर यह सब एक दुसरी के सामने करते हैं टैरा के लिए बात ज़रा परसनल थी वो नहीं चाहती थी कि किसी को भी इसके बारे में पता चले इसी वज़े से वो ज़रा अनकमवर्डेबल हो कि क्रिश्चन को लगता है कि इस तरीके से रिलेशनशिप होने की वज़े से और टैरा पर ट्रेस कर सकता है यह सारी जीज़े रायन को बहुत ही अजीब लगे क्रिश्चन कहता है कि इसमें अजीब कुछ भी नहीं इसके बाद इनका टिनर खतम हुआ गहराने पर टारा क्रिश्चन पर बहुत गुस्सा थी वो गहती है तुम्हें ये सब चीज़ें उन्हें बतानी नहीं चाहिए थी हमारी प्राइवेट बात है हमें प्राइवेट रखनी चाहिए तुम तुमारे साइकोलाजीश से जिस तरह से बात करते हो ये तुमारे लिए परसनल है ये चीज़ें में तुमसे कभी नहीं पूछती है क्रिश्चन उसे रिलाक्स करने के लिए कहता है इसके बाद इन्होंने डेटिंग आप से एक लड़के को बुलाया हुआ था इसके साथ इंटिमेट हो गए इंटिमेट होते वक्त इन्होंने रिकॉर्ड भी किया था घर पर जीना रायन से वोश्टी है तुम्हें टैरा लगी कैसी वो बहुत ही ब्यूटिफुल है रायन कहता है कि फिर से शुरू मत हो जाओ मुझे सिर्फ तुम ही अच्छी लगती हो जीना कहती कि कास्टिंग के वक्त टैरा ने तुम्हें कास्ट करने के लिए बहुत सारा फोर्स डाला था इसी वज़े से शाय थो थोड़ा सा शक कर रही है अगले दिन टैरा जब शॉपिंग के लिए जा रही थी तुसे लगता है कि उसका कोई पीछा कर रहा है आज जो शॉपिंग मॉल में रायन सी मिली एक्चुली इन दोनों में रिलेशन्शिप थी इसके बाद उनका परेकप हुआ था और फिर टैरा क्रिश्चन के साथ है अभी कुछ विक्स पहले दोनों फिर से मिले तो फिर से इनका अफिर कंटिनू हुआ है अब मिलने के बाद रायन टैरा से कहता है तुम्हें क्रिश्चन के साथ नहीं रहना चाहिए मैंने कल नोटिस किया कि तुम्हें किस तरीकी से ठीट करता है तुम उसके साथ कभी भी खुश नहीं रह सकती टारा कहती है खुश रहने के लिए मैं उसके साथ नहीं हूँ जब ये दोनों रिलेशन्शिप में थे तो दोनों struggling actors है तो इनके पास कभी भी पैसे नहीं होते थे कभी-कभी घर का rain भी पे नहीं कर पाते थे इतने struggle में जीना टारा को सही नहीं लगा इसलिए उसने रायन को छोड़ दिया था वो Christian के साथ है क्योंकि उसे safe लगता है Christian वैसे भी कोई सही character नहीं उसके एक friend है जिसका नाम है Cynthia वो हमेशा उसके पास जाता है और directly intimate होता है एक दिन Cynthia उसके साथ intimate होते वक्ग उसे kiss करने लग गई Christian कोई सही नहीं लगता वो गहता है हम दोनों के बीच कोई भी प्यार नहीं है हम सिर्फ intimate हो सकते है उसे कोई भी attachment नहीं चाहिए इस बात से Cynthia को बहुत बुरा लगा कहती है फेसे वापस मता ना अगली दिन Christian की assistant जीना ने टैरा को बात करने के लिए कैफे में बुलाया जीना कहती है कि हमारे डिनर अच्छा था रायन को भी Christian पसन आया था इधर उधर के उन्होंने बाते की वाज जीना ने टैरा को उसके plans पूछे टैरा एक्च्छल में थोड़ी सी uncomfortable थी वो Christian के साथ जब relationship में कई थी तो कुछ और चाहती थी अब life से कुछ और चाहती है इनकी meeting एक्च्छल में Christian ने plan की थी वो जानना चाता था इधरा के mind में चल क्या रहा है उसे शक है इशाय तो उस पर cheat कर रही है जीना Christian को कहती है इधरा बहुत ही normal लग रही थी आज कल Ryan को पैसो की problem है उसकी movie की shooting स्टार्ट होने वाली है पर इसमें भी उसे जादा कुछ पैसे मिलेंगे नहीं जिस बार में वो part time काम करता है उस बार के owner के पास हो गया उससे उसने extra shift मांगी बार का owner ये gay था और जिनें भी पैसो की जरूत होती थी उन्हें वो exploit करता था वो Ryan के साथ भी intimate होने की कोशिश कर रहा था पर Ryan वहाँ से चला जाता है इसके बाद वो Tara से मिला उसके साथ intimate हो गया Actually Christian Tara और Ryan पर नज़र रख रहा था उसे पता चल गया कि इन दोनों में affair है अब Ryan को torture करने के लिए Christian डारेक्ली movie के director के पास गया उसे कहता है एक राद तुम Ryan को तुमारे पास बुलाओ उसे कहो क्यों से अब ये role नहीं मिलने वाला अगर उसे role चाहिए तुमारे साथ उसे intimate होना पड़ेगा ये बाद डारेक्टर को पसंद नहीं आई वो ये करने नहीं वाला था पर Christian कहता है यहाँ पर बहुत सारे डारेक्टर है मैं किसी को भी hire कर सकता हो अपने job जाने की fear में एक डारेक्टर ही करने के लिए मान जाता है एक दिन जीना के आईपैड पर Ryan Christian का schedule देखता है उसमें से सिंध्या का नाम उसका पहचान का था सिंध्या वही लड़की है जिसके पास जाक कर Christian इंटिमेट होता था Ryan ने सिंध्या के बारे में जीना से पूछा जीना कहती है कि सिंध्या fitness coach बन चुकी है पर उसे पता है Christian उसके पास क्यों जाता है रात में दोनों बाट टब में थे तब ही टैरा के बारे में बात कर रहे थे जीना कहती है उस दिन में टैरा से मिली और वो मुझे डरी हुई सी लग रही थी आज रात ही Ryan को डारेक्टर का कॉल आया जैसा Christian ने डारेक्टर को कहा था Ryan को ब्लैकमेल करने के लिए वो ही डारेक्टर ने किया Ryan को अपना जौब रखने के लिए डारेक्टर के साथ इंटिमेट होना पड़ेगा इस बार अपने हालाद से Ryan तंग आ चुका था वो कॉम्प्रमाइज कर लेता है अगली दिन टैरा को एक मैसेज मिला जिसमें लिखा था तुमारी लाइफ खत्रे में है ये उसे बहुत ही आजीब लगा वो कृष्चन से बहान बना दी है या अपने फ्रेंड से मिलने के लिए जा रही है जिसने मैसेज किया था उसे मिलने के लिए जा रही थी कृष्चन को समझ में आ गया कि कुष्चना कुष्च तो गर्बर है वो टारा के रूम में जाकर उसका मोबाईल चेक करता है टारा ने अवे भी नोटिस किया कि उसका कोई ना कोई तुपीछा कर रहा है टारा अड्रेस वर पोजी तो एक्च्वल में सिंध्या का अड्रेस था सिंद्या गहती है क्रिस्चन जब तुमारे साथ relationship में आया उससे पहलों मेरे साथ था डैरा गहती है ये कोई बड़ी बात नहीं उसकी बहुत सारी girlfriend रह चुकी है उसे इसे कोई भी फरक नहीं पड़ता सिंद्या गहती है क्रिस्चन बहुती dangerous है मुझे पता है कि वो तुम्हारे साथ भी गेम्स खेलता होगा टैरा कहती कि हमारी रिलेशन्शिप अलग है तुम इसे समझ नहीं सकती सिंद्याने का हमारी रिलेशन्शिप भी तुम्हारी तरह ही थी एक दिन उसने बहुत सारे लोगों को घर पर बुलाया मेरे साथ वो जबदस्ती इंटिमेंट हो गए मुझे हस्पिटल में एडमिट करना पड़ा था वो वान करे थी कि कृष्ण से वो दूर चली जाए टैरा कहती है तुम केरफूल नहीं थी कृष्ण मुझे कभी भी हट नहीं कर सकता वो कुछ भी बात नहीं मानती है और घर आ जाती है जैसे कि हमें पता है कि इश्ण ने टैरा का फोन ले लिया था इससे उसने रायन और टैरा की बीच में जोबी हुआ इस सब की इंफॉर्मेशन निकल वाली है वो बहुत ही गुस्सा हो गया था रात में टैरा जब घर पर आई तो कहता है कुछ लोग हमारे यहां आने वाले है टैरा भी कहती कि बुला लो उसे कोई भी प्रॉब्लम नहीं था रात में तीन-चार लोग इनके साथ आए और यह सारे मिलकर इंटिमेट हो गए अगली सुबा हम देखते हैं कि रायन सिंथिया से मिलने के लिए आया हुआ था इसका मतलब है यह दोनों मिले हुए है यह दोनों अच्छे फ्रेंड्स है तो सिंथिया ने टैरा को सब कुछ जूट खा था एक्चुली क्रिश्चन ने कभी भी सिंथिया को हट नहीं किया आज दिन भर रायन ने नोटिस किया था कि उसका कोई ना कोई तो पीछा कर रहा है उसने फाइनली उस आदमे को पकड़ लिया और कहा इजाओ और क्रिश्चन को बता दो कि मैं उससे नहीं डरता उसे जो भी करना है वो इस सब कर सकता है इसके बाद रायन एटियम से पैसे निकालने के लिए गया पर रायन ने उसका अकाउंट हैक करकर उसके सारे पैसे गायब कर दिये थे इस बार रायन बहुत ही जादा गुस्सा हो जाता है अगली सुबा जब टैरा उठी तो उसका फोन उससे कही भी मिल नहीं रहा था वो कॉल लगाती है तो क्रिशन के पास है उसे कन्फरंट करती है कि मेरा मोबैल तुम्हारे पास क्यो क्रिशन में उस वर गुस्सा आओ गया वो कहता है मुझे पता है कि तुम्हें और रायन में अफेर है वो आउट आफ कंट्रोल होकर उसने सिंत्या को हर्ट भी किया रायन आज बहुत ही डिस्टरब था वो आफ्टरनून में ही ड्रिंक कर रहा था तो उसकी गल्प्रेंट बोश्ती है कि हुआ क्या वो कहता है कि मुझे मूवी नहीं मिलने वाली टायरा और उसके बारे में सब कुछ उसने उसे बता दिया जीना बहुत ही जादा गुस्टा होके वो गहती है कि अभी क्या भी यहाँ से चले जाओ मैं ध्यान में रखूंगी कि कवे भी किसी भी मूवी में तुम काम ना करो टायरा को मारने के बाद क्रिश्चन को बुरा लग रहा था तो अपने साइकोलोजिस्ट के पास हुगया वो उससे कहता है कि नॉर्मली मैं ऐसा कुछ भी नहीं करता पर मैरा कंट्रोल चला गया था इस थेरपी में आना साया उसे बुष्चता है तुमने टैरा से जोट क्यों कहा सिंथ्या सिर्फ क्रिश्चन का अटेंशन पाना चाहती थी क्रिश्चन बात्रूमें जाकर कपड़ी चेंज करता है वो जब बहार आया तो उसके हाद में नाइफ थी उसने सिंथ्या को मार डाला वो रायन को कौल लगाता है कहता है तुमने सिंथ्या के साथ किया क्या वो रायन को सिंथ्या के मर्डर में फसाना चाहता था रायन जल्दी से सिंथ्या के पास पहुचा और वो बहुत ही डर जाता है इसके बाद जब क्रिशन घर पर आया तो टारा सब कुछ कपड़े वगरा पैक करकर यहाँ से निकल जाने के लिए रेडी थे वो क्रिशन से पुछती है अगर तुम जाते हो कि मैं यहाँ से चली जाओ तुम्हें कुछ भी फरक नहीं परता तुम्हें यहाँ से चली जाओंगे क्रिशन ने कहा कि अगर तुम्हें जाना है तो तुम जा सकती हो पर तुम्हें मेरे लिए एक काम करना पड़ेगा अगर तुम्हें पुलिस ने पूछा तो बताना कि आज पुरा दिन मैं तुम्हारे साथ था टारा कनफिउस्ट होगे वो पुछती है तुमने ऐसा क्या किया क्रिशन कहता है मैं तुम्हें जैसा कहा है सिर्फ वही करो अगर तुम नहीं करती तुम्हें रायन को मार डालूँगा और तुम्हें पता है मेरे पास इतने पैसे है कि कुछ भी करकर मिया से भाग सकता हो टेरा के पास भी कोई option नहीं था राय इनको बचाने के लिए उसे पुलीस से जोट बोलना ही पड़ता है इसके बाद movie में directly एक साल बीच चुका है टेरा अपने new boyfriend के साथ एक double date पर आई हुई थी टेरा की friend की girl friend एक Christian को जानती है उसने टेरा से पूचा ये एक साल पहले murder हुआ था क्या तुम्हें उसके बारे में कुछ पता है टेरा कहती कि कोई भी पकड़ा नहीं गया एक suspect था पर उसके खिलाफ कोई ज़्यादा evidence नहीं मिले इसका मतलब है Christian Ryan को frame तो करना चाता था पर Ryan इससे बच गया ये friend बुचती है क्या अवी भी तुम Christian की contact में हो टेरा गयती है हमारा एक साल पहले break up हो गया उसके बाद हम सिर्फ social media पर active है कोई भी personal contact नहीं रखते इसके बाद ये friend bathroom गई और उसने Ryan को call लगया ये एक दूसरे से प्यार तो करते थे पर दोनों लाल जी थे टेरा Christian के साथ थी क्योंकि उसे safety चाहिए थी Ryan जिना के साथ था क्योंकि उसे movie मिल पाए अलगर अग पार्टनर के होने के साथ भी ये दोनों cheat करते रहे finally इनकी relationship का एक dark end हुआ ये कभी भी एक साथ हो नहीं सकते है इसे एक dark ending के साथ ये movie end हो जाती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे like और comment जरूर कर दीजेगा ये बहुत सारी movies लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस channel को subscribe कर दीजे और bell notification icon दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमूई के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखे